नमस्कार दर्शकों, आपका आज के इस कार्यक्रम में स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त हर्ष। और दर्शकों, आज हमारे साथ मौजूद हैं सेवानिवृत्त न्यायाधीश रिटायर्ड जज श्यामा डोगरा जी, जो देंगी आपको, मुझे और हम सबको कानूनी सलाह। मैम, आपका इस कार्यक्रम कानूनी सलाह में बहुत बहुत स्वागत है। जी।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी दर्शकों, आज हम श्यामा डोगरा जी से जानने वाले हैं भारत में होने वाले न्यायिक विलंब के बारे में। और मैम, कहा यह जाता है जब हम इंडिया की बात करते हैं, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है और लीगल डिस्प्यूट्स भी अब हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। और एक बड़ी फेमस प्रोवर्ब है, शायद आप इस चीज़ से काफ़ी वाकिफ़ होंगी, आपको काफ़ी मतलब इस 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 लॉ से ही आप रिलेटेड रहे हैं, आपका कैरियर रहा है कि justice delayed is justice denied. तो आज हम इसी बारे में बातचीत करने वाले हैं कि जो भारत में न्यायिक विलंब क्यों होता है, क्या इसके कारण है और कैसे हम इन इन चीज़ों को ओवरलैप करके आगे बढ़ सकते हैं। मैम, सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जब हम जस्टिस की बात करते हैं, हम न्याय की बात करते हैं, तो इंडिया में न्याय का क्या महत्व है?
न्याय का महत्व तो पूरे विश्व में है देखिए, और न्याय का मतलब है कि आपने जो है नैतिक सिद्धांत हैं आपके, कानूनी सिद्धांत है, और जो भी आपके सामने कोई भी समस्या लेकर आता है उसकी समस्या को सुनना है, लेकिन उसके साथ ही दूसरा जो जिसके खिलाफ उसकी समस्या है उसको भी सुनना है, उसके बाद आपने जो है अपना जो न्याय देना है।
जी। हम्म।
और आज मुझे इसमें बुलाया है आपने इस प्रोग्राम में, और मैं जो 44 वर्ष का मेरा एक्सपीरियंस है, मैं लेकिन अभी भी अपने आप को एक छात्र की तरह समझती हूँ कि स्टूडेंट हूँ और इतना ज्ञान प्राप्त करने के लिए हमेशा ही उत्सुक रहती हूँ।
जी।
और मेरा, मैं आज एक वकील की हैसियत से, एक जज की हैसियत से और एक लिटिगेंट की हैसियत से आपको अपने एक्सपीरियंस जो है, पर्सनल एक्सपीरियंस, वो शेयर करूँगी।
जी मैम, जब हम जस्टिस की बात करते हैं, कहा यह जाता है कि justice delayed is justice denied, और जो न्याय है वो त्वरित होना चाहिए, स्पीडी होना चाहिए। हमारे जो सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट है वो भी कई बार ये कहती है कि जो जस्टिस है वो स्पीडी होना चाहिए और और जो जुडिशरी है उसको काफ़ी तेज़ी से काम करना चाहिए। तो पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, जब हम बात करते हैं स्पीडी जस्टिस की, हम बात करते हैं कि त्वरित न्याय हमने लोगों को देना है, चाहे वो लिटिगेंट्स हैं जितने भी, और हम वकीलों की भी बात करें और हम जजेस की भी बात करें, सबका एक एक समाज के प्रति एक दायित्व भी है कि वो स्पीडी जस्टिस लोगों को दें। पर हम देखते हैं कि इसमें काफ़ी सारी बाधाएं भी आती हैं, काफ़ी कुछ ऐसे रीजंस रहते हैं जिस वजह से केस साल दर साल लटक जाते हैं। और अगर मैं आपको आंकड़ा दूँ और अपने दर्शकों को भी आंकड़ा दूँ तो लगभग पाँच करोड़ से भी ज़्यादा केसेस हमारे न्यायालयों में पेंडिंग चल रहे हैं इंडिया में। और अगर एक केस पे हम दो या चार लिटिगेंट्स भी लगा कर चलते हैं तो कम से कम चालीस करोड़ लोग कोर्ट्स आ रहे हैं, कोर्ट्स जा रहे हैं। एक आम व्यक्ति, एक लिटिगेंट मैम जब वो कोर्ट में आता है तो वो बहुत उम्मीद से आता है, उसे जज से बहुत उम्मीद होती होगी। आपने भी काफ़ी ऐसे केसेस आपने निपटाए होंगे जहाँ पे आपको लगता होगा कि डिले ना हो जाए और डिले होने से एक नुकसान हो सकता है। तो एक आम व्यक्ति जब उसका केस कोर्ट में आता है और जब वो डिले हो जाता है तो उसको क्या नुकसान होता है?
देखिए, जो आपने डिले की बात की है ना, justice delayed is justice denied, उसमें एक और साथ में जोड़ते हैं कि justice hurried is justice buried. तो ये दोनों चीज़ें साथ चलती हैं। हम एक जल्दबाजी में भी कोई काम नहीं कर सकते हैं कि एक व्यक्ति को सुना और दूसरे को जल्दी से सुना और फैसला कर दिया।
हम्म।
इसमें दोनों तरफ का जो भार है वो जज के ऊपर आ जाता है, वो अपना बात कह के ख़त्म करते हैं। अब उसको दोनों तरफ से देखना है कि किसी के साथ जाती ना हो जाए। तो उससे पहले मैं ये बताऊंगी कि हमारा जो संविधान है विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है और इसमें तीन जो हैं अथॉरिटीज़ जो बनाई हैं वो अपना काम करती हैं।
जी।
सबसे पहले कानून बनाने का लेजिस्लेचर है और उसको पालन करने के लिए कार्यपालिका है जिसको एग्जेक्टिव कहते हैं, और तीसरी है जुडिशरी। जो कानून बनाते हैं वो अपने दायरे में रह के कानून बनाते हैं।
हम्म।
जो भी कानूनी जैसे पब्लिक से ले, विचार लेते हैं वो, और समाज के जब तक विकसित होता जा रहा है उसी हिसाब से हमारे कानून बनते हैं। तो उसके लिए वो पब्लिक ओपिनियन भी लेते हैं, उसको फिर पालन करना है एग्जेक्टिव ने, तो वो एग्जेक्टिव पालन करती है। कई बार क्या होता है कि मान लीजिए कोई ऐसा कानून बना है जो पब्लिक पॉलिसी के खिलाफ है, या फिर जो कानून दायरे के बीच में बना है उसको इम्प्लीमेंट जो है एग्जेक्टिव नहीं कर रही है, तो उसके खिलाफ जो है कोर्ट में लोग आते हैं कि जी ये कानून बना है इसकी पालना नहीं हो रही है, या जो कानून बना है इसकी पालना विद इन लिमिट में नहीं हो रही है।
जी।
तो इस तरह से तीन हमारे ऑर्गन हैं संविधान में जो ये कहते हैं कि इन काम को, कानून को कैसे इम्प्लीमेंट करना है और किस तरीके से करना है।
हम्म।
और उसके अलावा एक आर्टिकल ये भी दिया है कि सबको स्पीडी जस्टिस का अधिकार है।
जी।
हालांकि वो ज़्यादातर क्रिमिनल केसेस में ही चलता है, लेकिन मैं ये मेरा पर्सनल व्यू है कि स्पीडी जस्टिस का सबको अधिकार है एज ए इंडियन सिटीज़न, एक नागरिक होने के अधिकार से।
जी। जी।
तो उसके अलावा जो है देर क्यों हो रही है कोर्ट में, उसके बहुत सारे कारण हैं।
जी बिल्कुल, और मैं ये ज़रूर आपसे जानना चाहूँगा कि जब हम डिले की बात करते हैं, श्यामा डोगरा जी, आपने भी काफ़ी ऐसे केसेस देखे होंगे जहाँ पे जो ओरिजिनल लिटिगेंट्स होते हैं उनकी डेथ हो जाती है और उनके आगे बच्चे केस को लड़ रहे होते हैं, जो कि एक अगर मैं कहूँ तो बहुत ही गंभीर मुद्दा है। और ये मतलब it speaks volume कि जो हमारी जुडिशरी है उसमें कितनी डिलेज़ हैं, कितने प्रोसेसेस ऐसे हैं। और इसमें जब हम ब्लेम की बात करते हैं, बहुत ईजिली लोग ब्लेम कर देते हैं कि जुडिशरी अंडर पावर्ड है, जजेस की कमी है, स्टेनो की कमी है। पर आप इतने सालों का आपका एक्सपीरियंस रहा है, आप जज रिटायर हुई हैं, तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि रीज़न क्या है, डिलेज़ क्यों हो, क्यों होते हैं? क्या जब हम डिले की बात करते हैं, क्या सच में अंडर पावर्ड है जुडिशरी, जजेस कम है, स्टेनो की कमी है, क्या क्या कारण है?
जुडिशरी को अंडर पावर तो नहीं कह सकते हैं। जब आदमी थक हार के एक आदमी बीमार होता है तो जब तक मजबूरी ना हो वो हॉस्पिटल नहीं जाता है। इसी तरह से जब तक आदमी की परेशानी अंतिम चरम तक नहीं पहुंचती है वो कोर्ट को अवॉइड करता है। लेकिन एक्सट्रीम में जब हो जाता है तो उसको कोर्ट का सहारा लेना पड़ता है, क्योंकि उसको पता है मुझे यहाँ से न्याय मिलेगा।
हम्म।
अब गलतियाँ तो सभी से हो जाती हैं, लेकिन इसके क्या कारण है कि डिले हो रहा है, वो मैंने भी जब मैं एज ए वकील भी मैंने महसूस किया है और एज ए जज भी महसूस किया है, एज ए लिटिगेंट भी महसूस किया है, उसके बहुत सारे कारण हैं।
जी।
उसके लिए हम सब लोग जिम्मेवार हैं। हमारे एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत कम है, अभी थोड़ा फ़र्क पड़ रहा है बहुत ज़्यादा, और उसके अलावा जो है स्टेनोस की बहुत कमी है, जजेस को जजमेंट्स लिखवानी है, वो भी एक मतलब ह्यूमन बींग्स हैं, उनका भी एक लिमिटेड सोर्स होता है।
जी।
उसके अलावा वो ये नहीं है कि फटाफट से केस सुना और उसका ऑर्डर पास कर दिया, उनको सारे फाइलें पूरी पढ़नी पड़ती हैं, फिर अपना दिमाग लगाना है कि किसके साथ अन्याय ना हो जाए।
हम्म।
कई और ख़ास करके क्रिमिनल केसेस हैं उनमें तो बहुत ज़्यादा उनको मुशक्क़त करनी पड़ती है। उसके अलावा हमारे जो है वकीलों का दोष तो मैं नहीं कहूँगी, लेकिन थोड़ा बहुत होता है, वो डेट ले लेते हैं, उसके कई कारण होते हैं डेट लेने के।
जी। और ये जो डेट लेने का जो है, आपने शायद एक फ़िल्म भी देखी होगी, उसमें हमारे दर्शक भी एग्री करेंगे, उसमें एक बड़ा फेमस डायलॉग था कि तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख।
तारीख पे तारीख
तो ये जो डेट लेने का है, आपको लगता है कि ये भी एक बहुत बड़ा कारण है जब
एक बहुत बड़ा कारण है। इसके पीछे भी कई कारण होते हैं। कई बार जो है दूसरी प्रतिवादी को सम्मन ही नहीं मिलते हैं, या उसका एड्रेस गलत है, या वो जान के नहीं लेता है। उसके अलावा जो है जो खास करके जो ये केसेस हैं, रेवेन्यू के केसेस हैं, प्रॉपर्टी के केसेस हैं, इसमें ज़्यादातर ईगो जो है वो इंसान को, फैमिली मैटर्स में भी मैं कहूँगी, उसमें आदमी की ईगो जो है वो डिले कर रही है।
जी। जी।
इसके लिए हमें जो है बचपन से ही थोड़ा सा इनकलकेट करना चाहिए बच्चों में कि किसी चीज़ में लालच ना करें या ईगो ना रखें।
हम्म।
एक दूसरे को जब हम बात करेंगे, एक दूसरे से समझौता करेंगे, कभी कुछ सेक्रीफाइस भी करना पड़ता है, थोड़ा ज़्यादा किसको मिल जाता है तो कोई बात नहीं। तो उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए अगर वो ईगो के से हटकर, भाई बहन है जैसे, या भाइयों की प्रॉपर्टी है, उसमें जो है ईगो ज़्यादा आती है, मैंने देखा है।
जी। हम्म।
तो वो ईगो जो है उससे परे हट के अगर वो आपस में भी पहले तय कर लें, या पेरेंट्स ही उनके पहले से प्रॉपर्टी का जो है बंटवारा करें, मीन्स कि उनको ना दें लेकिन कोई वसीयत बनाएं या कुछ इस तरीके से उसको ये करें ताकि उनको आगे फर्दर जो नेक्स्ट आपकी जनरेशन है उसको दिक्कत ना आए।
जी। जी।
उससे क्या होगा कि वो जो डिले है, प्रॉपर्टी के मैटर्स वैसे ही कम हो जाएंगे, रेवेन्यू के मैटर्स कम हो जाएंगे। कई बार क्या होता है, एक बाढ़ के साथ दूसरे की बाढ़ लगती है, वो उसी से लड़ाई करने लग जाते हैं।
बिल्कुल।
तो उसके लिए थोड़ी एजुकेशन भी हमारी काम आएगी कि बच्चे पढ़ लिख जाएंगे तो उनको विजडम क्रिएट होगी। तो ये प्रॉपर्टी के
बट बट मैम आपको आपको लगता नहीं कि कई बार जब हम डिले की बात करते हैं या जैसा आपने ज़िक्र किया कि जो दीवानी मामले होते हैं वो बहुत ज़्यादा चलते हैं। इसमें कई बार हम ये भी देखते हैं कि जब तारीख की बात आती है तो जज जजेस भी और जो जुडिशरी है वो भी बड़ा रिलक्टेंटली डेट दे देती है। आपको मतलब आपका इतने सालों का एक्सपीरियंस रहा है, आपको ये लगता है, मैं आपसे पर्सनली जानना चाहूँगा कि जब दो या तीन डेट्स हो जाएँ तो जजेस अगर चाहें तो वो रोक सकते हैं इस प्रोसेस को, ये डेट पे डेट देने की?
इसमें देखिए कई तरह के फैक्टर हैं, जैसे सिविल प्रोसीजर कोड है हमारा, संविधान अमेंडमेंट भी आई है, अपने तीन या चार डेट्स देते हैं, उसके बाद फिर कॉस्ट पर डाल देते हैं कि कॉस्ट देनी पड़ेगी, आपने अपने रिटर्न स्टेटमेंट नहीं दी है।
जी।
जब तक बहुत एक्सट्रीम जब हो जाता है तो फिर कोर्ट ये कह देता है कि आप रिटर्न आर्गूमेंट्स दे दीजिए दोनों पार्टीज़ और हम खुद फैसला कर लेंगे, बहस हो जाती है जैसे।
हम्म।
अब सर्विस नहीं हो पाती है कई बार, उसके लिए अब दस्ती समन्स भी हैं, ईमेल से भी कर सकते हैं आप, व्हाट्सएप से भी कर सकते हैं। तो एक बार सर्विस हो गई तो कई बार आता नहीं है क्लाइंट, तो एक्स पार्टी एक तरफा भी कर देते हैं।
जी।
जज की ये कोशिश रहती है कि जितना जल्दी हो सके तो उतना केस को निपटारा किया जाए। उसके अलावा ये है कि देर होने का और एक कारण है कि स्टेनोज़ की बहुत कमी है, बहुत कम स्टेनो हैं और जितने जजेस होते हैं उनके स्टेनो ज़्यादा होंगे तो वो जजमेंट उतनी ज़्यादा लिखवा सकेंगे।
जी।
बाकी उनका टाइम तो उनके पास उतना ही है, सात आठ घंटे है या दस घंटे है, उसके बाद घर में जाके भी उन्होंने पढ़ना है और कोई गलती तो सभी से हो ही जाती है।
जी। जी।
लॉयर्स का ये है कि वो डेट लेते हैं, उनकी कई तरह की मजबूरियाँ होती हैं। कई बार क्या है, मैं फ्रैंक बात कर रही हूँ, कई बार उनको फ़ीस नहीं मिलती है तो वो एडजर्नमेंट ले लेते हैं।
जी।
अच्छा, इतने केसेस होते हैं कि लंबी बात, लंबी डेट देनी पड़ जाती है।
जी, और मुझे लगता है मैम कई बार कई बार जी।
इसमें किसी की इंटेंशन, बैड इंटेंशन नहीं होती है, लेकिन आप देखिए जितना समाज विकसित होता जा रहा है, लिटिगेशन भी बढ़ती जा रही है, लोग जो है सेंसिटाइज हो जाएं कि हमने निपटारा जो छोटे छोटे केसेस हैं उनका वहीं आपस में निपटारा करना है, ईगो से हटके, मैं ईगो की बात फिर से कह रही हूँ, तो मुझे लगता है लिटिगेशन काफ़ी कम हो जाएगी।
हम्म। बिल्कुल।
और मेन कारण यही है कि थोड़ा सा जजेस की भी कमी है। अभी तो काफ़ी जजेस अपॉइंट में हाई कोर्ट्स में भी हुए हैं और निचली डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स वगैरह में भी हो रहे हैं, लेकिन उनके भी फिर उनकी ट्रेनिंग होती है, उसके बाद फिर वो अपने काम पे लगते हैं। तो इसके लिए ज़्यादा जो जिम्मेवारी है सबकी कलेक्टिव जिम्मेवारी है उसके लिए।
जी, पर मैम एज अ लिटिगेंट अगर मैं बात करूं, कोई एक पर्सन लिटिगेंट है, उसका केस ड्रैग हो रहा है, उसमें जो रिस्पोंडेंट है वो एविडेंस पे नहीं आ रहा या डेट्स पे डेट्स ले रहा है, तो ऐसे मामले में क्या एक एक litigant as a party in person भी क्या जज के साथ गुहार कर सकता है कि मेरे केस में या तो शॉर्ट्स डेट दी जाए या इसको टाइम बाउंड करके डिस्पोज किया जाए?
हाँ, बिल्कुल करते हैं। मेरे मैं परमानेंट लोक अदालत में थी जब चंडीगढ़ में, तो जैसे वो सहा, नाम सहारा वाले हैं जो, उन्होंने से उन्होंने कोई शेयर लिए थे, कुछ एफडी की थी, मुझे एग्जैक्टली ध्यान नहीं आ रहा है, तो बड़े बुजुर्ग से लिटिगेंट प्रति वो वादी मेरे पास आए कि जी मेरा तो केस डिसाइड नहीं हो रहा है, मुझे पैसे भी नहीं दे रहे हैं वो वापस।
जी जी।
तो मैंने फिर प्रायोरिटी पे उनका केस ले लिया, हालाँकि दो महीने बाद लगा था, तो मैंने डेट कम कर दी उसकी और सहारा वालों के उनको वकील को भी बुलाया और उनको सुना और उनका फैसला किया मैंने फिर। इसी तरीके से और कई लिटिगेंट होते हैं, जैसे फैमिली मैटर्स हैं, देखिए डिस्पोर्ट डिवोर्स के केसेस हैं या फिर उनके बच्चों की कस्टडी के केसेस हैं।
जी।
मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि इनको जैसे पॉक्सो में अब जो है फास्ट ट्रैक कोर्ट्स बने हैं, वैसे ही फैमिली कोर्ट्स का फास्ट ट्रैक कोर्ट्स बनने चाहिए।
हम्म।
उसका रीज़न ये है कि दोनों की जो है वाइफ हस्बैंड दोनों की ज़िंदगी के सवाल का सवाल है और उनको जो है जितनी जल्दी उनका फ़ैसला होगा, डिवोर्स का है या कॉन्जुगल राइट्स का है, तो वो अपनी लाइफ को आगे कैरी ऑन कर सकते हैं। उनके अगर बच्चे भी हैं तो बच्चे भी सफ़र करते हैं, उनका best years of their life is wasted in the courts, तो उसके लिए भी फास्ट ट्रैक कोर्ट टाइप के बनने चाहिए ताकि डिले ना हो।
जी।
और अगर ज़्यादा डेट्स भी दे दी हैं, हम भी देते हैं, मैं एज ए जज भी बात कर रही हूँ, तो उसमें फिर रिटन आर्गूमेंट्स लेके फ़ैसला जितनी जल्दी हो सके करना चाहिए।
हम्म। जी, और ये कहीं ना कहीं आपने कहा कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सिर्फ जजेस की नहीं, लॉयर्स की भी, लिटिगेंट्स की भी, कि जब हम न्याय की बात करते हैं तो न्याय त्वरित होना चाहिए, न्याय स्पीडी होना चाहिए, क्योंकि अगर आप उसमें टाइम लगा देंगे, आप डिले कर देंगे, तो उस जस्टिस का कोई इम्पैक्ट ही नहीं रहेगा। और आपने जैसा कि कहा कि जब हम लॉयर्स की बात करते हैं कि कई बार ईगो ड्रिवन पार्टीज़ होती हैं जो ये चाहती हैं कि अगले पार्टी को हम ड्रैग करना चाहते हैं कोर्ट्स में, तो वो अपने पार्टीज़ के इंस्ट्रक्शंस पे लॉयर भी कई बार डेट्स पे डेट्स लेते हैं, तो उस चीज़ से भी हमें थोड़ा सा अवॉइड करने की ज़रूरत है और ये एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मैं रेमेडीज़ की बात आपसे जानना चाहूँगा। एक तो आपने बताया कि हमें इस चीज़ को सीरियसली लेना चाहिए, पर रेमेडीज़ क्या हो सकती हैं मैम? अगर किसी का केस, जैसे कोई हमारे दर्शक देख रहे हैं, हम दीवानी मामलों की बात करते हैं, अगर हम ज़मीन से रिलेटेड जायदाद की बात करते हैं या फैमिली मैटर्स की बात करते हैं या कोई और मैटर्स की बात करते हैं, अगर डिले हो रहा है तो उस व्यक्ति को आप क्या सलाह देना चाहेंगे?
व्यक्ति की तो मैंने बताया कि पहले अब तो मीडिएशन पे बहुत ज़्यादा जोर दे रहे हैं कोर्ट्स, और मीडिएशन से और सेटलमेंट से जो है उससे जल्दी फ़ैसला ये हो सकता है कि पहले वो आपस में तय करें।
हम्म।
और मैंने फ़ॉरेन कंट्री के कई उसमें देखा है कि वो कुछ लॉयर्स ऐसे होते हैं जो यही काम करते हैं। मान लीजिए किसकी वसीयत है तो वो दोनों पार्टीज़ को बुलाते हैं और उनको बुला के उनकी बात को सुनते हैं, फिर उनको समझा भी देते हैं, वो मीडिएशन करते हैं कि आप इस तरीके से करिए, आपका ऐसे होगा।
जी।
फेयर, बड़े फेयरली चलते हैं वो लोग। और उसके बाद अगर उनका फ़ैसला हो जाता है कि हाँ ठीक है, जो हम दोनों आपस में राज़ी हो जाएंगे, तो वो उसके बाद वो जज के पास देते हैं, जज का भी टाइम बचता है, वो उसी हिसाब से फ़ैसला कर देते हैं। फॉरेन कंट्री में बारगेन प्ली भी है कि अगर जो गिल्टी है अक्यूज्ड, वो अपनी गिल्टी मान जाता है कि मैंने ये क्राइम किया है, तो उनकी जो है सज़ा कम हो जाती है।
हम्म।
उससे क्या होता है कि जजमेंट भी उसी तरीके से शॉर्ट करके लिखवानी पड़ती है और जजेस का टाइम भी बचता है और वो जो अक्यूज्ड है वो भी कम सज़ा से ही उसका वो हो जाता है।
जी।
लेकिन हमारे यहाँ ये वाला सिस्टम अभी शुरू नहीं हुआ है हुआ है लेकिन थोड़ा बहुत कम है।
जी।
तो दूसरा ये है कि मीडिएशन अगर फेल हो जाती है तो उसके बाद तो आपके पास एक ही सहारा कि कोर्ट है।
हम्म।
कोर्ट में जो है उसके लिए तो देखिए प्रॉपर्टी के जो केसेस हैं वो सबसे पेनफुल हैं। ए प्रॉपर्टी खरीदता है और उसको डी तक चली जाती है वो। डी मीन्स उसकी जनरेशन जो थर्ड जनरेशन है, मैंने अपने आप कोर्ट में देखा है, हाई कोर्ट में, जॉन टिंसन नाम का एक केस था, वो उसकी <clears throat> मतलब सॉरी पोता तक कोर्ट में आ गया था हाई कोर्ट में, और उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट गए हैं, वहाँ से वो फिर रिमांड होके केस आया है।
बिल्कुल। जी। जी।
तो जिसने खरीदी है उसका तो कोई फ़ायदा नहीं हुआ, उसको कोई फ़ायदा नहीं है उस प्रॉपर्टी का, और जो आगे वाले हैं वो ड्रैग हो रहे हैं कोर्ट्स में। तो उसके लिए जो प्रोसीजर है हमारा उसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करना चाहिए जितना हो सकता है।
जी।
और जो जजेस हैं, जैसे रेवेन्यू कोर्ट है या सिविल मैटर्स हैं, उनके पास सिर्फ सिविल मैटर ही लगाने चाहिए। मान लीजिए कईयों को क्रिमिनल केसेस करने का शौक़ होता है जो लॉयर साइड से आते हैं, तो उनको क्रिमिनल कोर्ट ही स्पेशल दे देना चाहिए, और जो सिविल मैटर्स में एक्सपर्ट होते हैं उनको वो दे देने चाहिए।
जी।
कई रेवेन्यू के एक्सपर्ट होते हैं, रेवेन्यू के लिए तो मैं भी एक भुक्तभोगी हूँ, इंतकाल का सारा साल से हमारा केस लटक रहा है और मैं कोशिश कर रही हूँ कि जितना जल्दी हो जाए, इंतकाल की एंट्री होनी है उसी के लिए हम वो कर रहे हैं।
जी। जी, तो ये एक बहुत ही सरप्राइजिंग बात आपने बताई कि यहाँ पे हमारे साथ सेवानिवृत्त न्यायाधीश हैं, रिटायर्ड जज हैं, उनका खुद का केस बड़े सालों से पेंडिंग है।
तो
तो मतलब कि एक बर्निंग इशू है, इसमें सारे लोग इन्वॉल्व हैं, सिर्फ
सब होते हैं। अब मैं अपने हम नहीं बत, अपना इन्फ्लुएंस नहीं यूज़ कर सकते हैं, अच्छा नहीं लगता है, तो हम कानून के दायरे में ही चल रहे हैं कि वो सुबह तो कभी आएगी जब न्याय होगा।
जी।
तो ये हम सब जिम्मेवार हैं इसके लिए, इसके लिए हम किसी एक व्यक्ति को या किसी सिस्टम को नहीं ठहरा सकते हैं, बल्कि कई बार गवर्नमेंट जो है, सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफिकेशन इशू करती है कि जो इंटर स्टेट या इंटर अथॉरिटीज़, जो पब्लिक अथॉरिटीज़ होती हैं, उनके केसेस हैं वो आपस में कोर्ट में मत जाएं, उसको आपस में सुलझा लें।
बिल्कुल। हम्म।
उससे क्या होगा कि वो लिटिगेशन भी कम हो जाएगी।
जी।
जैसे मान लीजिए कि रेलवे का है, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया का केस है, दोनों पब्लिक अथॉरिटीज़ हैं, तो उनको आपस में ही कर देना चाहिए सेटलमेंट, इंस्पाइट कि वो कोर्ट में जाए। क्योंकि मेरे पास ऐसा केस वहाँ आया था रेलवे क्लेम ट्राइब्यूनल में, गुवाहाटी में।
जी। जी, मतलब आप कह रहे हैं कि मीडिएशन एक वे आउट हो सकता है जब हम स्पीडी जस्टिस की बात करते हैं या त्वरित न्याय की बात करते हैं, मीडिएशन के थ्रू भी आप मामले को सेटल कर सकते हैं और इजीली सेटल कर सकते हैं।
हाँ, मीडिएशन बहुत अच्छा वे आउट है। बिल्कुल बिल्कुल।
और मीडिएशन में कोई हार जीत नहीं होती, कोई एक पक्ष हारा हुआ एक पक्ष जीता हुआ नहीं होता। और जब हम मैम कोर्ट्स की बात करते हैं, जब एज अ लिटिगेंट कोई कोर्ट में जाता है तो वो कोई प्लेजेंट एक्सपीरियंस तो होगा नहीं, आपको काफ़ी साल आपको आना पड़ता है, आपको एविडेंसेस पे आना पड़ेगा, आपको क्रॉस एग्जामिनेशन में आना पड़ेगा, तो मीडिएशन एक वे आउट हो सकता है। मैम मैं ये जानना चाहूँगा आपसे कि एज अ लिटिगेंट आपको क्या कदम उठाने चाहिए। कुछ लोग ये कहते हैं कि जब आपकी हेयरिंग्स हैं तो आप कोर्ट में जाके अपीयर हुए, अगर आपको ये लग रहा है कि अननेसेसरी डिले हो रहा है तो पार्टी इन पर्सन आप जज के सामने अपनी बात रखिए, तो इन सब टैक्टिक्स को आप कैसे एनालाइज करती हैं?
नहीं, ये टैक्टिक्स नहीं है, एक रिक्वेस्ट है। देखिए अभी मैंने बताया ना, एक सीनियर सिटीजन थे वो, तो उनका वो खुद अपीयर हुए कि जी मेरा तो मैं he was about eighty years old, तो उनका मैंने प्रायोरिटी पे ले लिया। सीनियर सिटीज़न है जैसे, उनका प्रायोरिटी पे हो जाने चाहिए केसेस, बच्चों की कस्टडी का है उनके होने चाहिए, मैरिटल वालों का भी होना चाहिए, और मीडिएशन में भी मैंने देखा मीडिएशन मैट्रिमोनियल उसमें फेल हो जाती है।
पर मैम अगर अगर मैम अगर जजेस अगर नहीं लेते हैं, आप रिक्वेस्ट भी करते हैं, अगर जजेस नहीं लेते हैं क्योंकि उनके पास भी जैसा आप बता रहे हैं कि वर्कलोड बहुत ज़्यादा होता है और इस वजह से शायद वो नहीं भी कर पाते, तो ऐसे मामलों में क्या वे आउट है? क्या आप हाई कोर्ट में जाके भी टाइम बाउंड करवाने की एप्लीकेशन दे सकते हैं?
टाइम बाउंड का बार बार जो है, कई बार पीरियोडिकली हाई कोर्ट से भी आते हैं उनको इंस्ट्रक्शन कि जल्दी केसेस करिए। अब देखिए पॉक्सो का आपने सुना होगा, जो नाबालिग बच्चियां या बच्चे होते हैं उनके खिलाफ जो ये यौन जो शोषण के केसेस हैं उनके बारे में है।
जी।
<clears throat> जो फास्ट ट्रैक कोर्ट में जल्दी केसेस हो सकते हैं तो ये भी हो सकते हैं।
जी।
तो इसमें यही है कि अगर इन पर्सन भी अपेयर होते हैं लिटिगेंट तो उनका केस जल्दी हो जाते हैं, फैसला लिखवाने में थोड़ा टाइम लग जाता है।
हम्म।
उसके लिए ये कि जो मान लीजिए पाँच छः केस उन्होंने रख लिए हैं फैसले के लिए, तो पुराना केस पहले निकालें तो, तो अपनी विजडम से जजेस करते ही हैं, ऐसा कोई वो नहीं है इसमें।
जी। जी। मैम जैसा आप शुरुआत में कह भी रहे थे कि स्पेशलाइज्ड कोर्ट्स बनाने का अब वक्त आ चुका है कि आप जैसे आपने पॉस्को के लिए अलग से कोर्ट बनाई है, वैसे आपको कोर्ट्स बनानी चाहिए।
बाकी उनको
तो सबसे ज़्यादा मामले आपने क्या देखे और रियलिटी क्या है, सबसे ज़्यादा ऐसे कौन से मामले हैं जो लंबित चल रहे हैं?
वो सिविल और प्रॉपर्टी वाले ज़्यादा है, रेवेन्यू वाले। रेवेन्यू में क्या है कि शुरू में तो आपके पास सबसे पहले कानूनगो पटवारी और इनके पास जाना पड़ता है, फिर तहसीलदार के पास जाना पड़ता है, तहसीलदार का फील्ड वर्क बहुत होता है।
जी।
फिर कई बार जो वही मैं ईगो की बात फिर से रिपीट कर रही हूँ, पार्टीज़ में ईगो बहुत होती है, एक इंच जगह को छोड़ने की बात, मतलब हम महाभारत की बात तो करते हैं लेकिन उससे कितना सीखते हैं हम।
जी। जी।
महाभारत से हमने एक इंच ज़मीन के लिए पांच गांव के लिए उन्होंने महाभारत कर दिया, पांच गांव दे देते तो क्या होता। तो वही घर में जो घरेलू झगड़े होते हैं ज़मीनों के, उसमें भी यही बात आती है, गिव एंड टेक वाली बात आ जाती है।
जी।
देखिए किसी ने साथ कहीं नहीं ले जाना, मैं स्पिरिचुअल बात भी कर रही हूँ, लेकिन साथ तो कहीं कुछ नहीं जाना हमारे, तो हम इसी को यहाँ क्यों ना सेटल करें।
हम्म।
मीन्स कि थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो जाए उसको इग्नोर करना चाहिए, और कोर्ट भी उसमें खुश होता है कि लोग पार्टीज़ आपस में समझौता कर रही हैं। मैंने अपनी लाइफ टाइम में एक ही केस देखा है, भाई बहन का था वो, मेरे परमानेंट लोक अदालत में आए थे।
पर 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 मैम अगर आपस में जी।
तो भाई जो है वो दिल्ली चला गया था, बहन उसकी चंडीगढ़ में रहती थी। तो कहता मैंने तो चंडीगढ़ आना नहीं है, पेरेंट्स ने उनकी प्रॉपर्टी दी थी, इक्वल शेयर था।
हम्म।
तो वो कहता वो बहन खरीद ले इसको, मैं इसको दे दूँगा।
और रीज़नेबल रेट में बहन ने खरीद लिया, वो उसने उसको ख़त्म कर दिया काम, और उनका छः महीने में केस डिसाइड हो गया।
जी। जी। जी।
तो ये चीज़ें हमें खुद सीखनी पड़ेगी, सेंसिटाइज होना पड़ेगा लोगों को।
बिल्कुल। और क्या जुडिशरी भी जब लिटिगेंट्स आते हैं तो क्या उनको ये समझाने की कोशिश की जाती है जजेस की तरफ से, या फिर जैसे स्पेशलाइज्ड कोर्ट की हम बात करते हैं तो वहाँ पे भी क्या इस प्रकार का कोई ऐसा मैकेनिज्म एट प्लेस होता है जहाँ दोनों पार्टीज़ को प्रेजेंस की जाए, उनकी उनको कंसील किया जाए, उनको कंसिलेशन उनके साथ की जाए, उनको समझाया जाए?
बिल्कुल, मैं जब वकील थी तो मैं लोक अदालत, जो परमानेंट लोक अदालत से अलग है, कोर्ट के पेंडिंग केसेस ही लगते हैं लोक अदालत में, जिनमें कॉम्प्रोमाइज़ होने का चांस होता है।
जी।
तो उसमें बड़ा पेनफुल है ये कहना कि मैट्रिमोनियल केसेस में मीडिएशन सबसे कम हो पाता है।
जी।
उसमें दोनों की ईगो काम आ जाती है बीच में और उसमें सफ़र बच्चे करते हैं। तो पूरा दिन में मैंने दो ही केस थे जिसमें सेटलमेंट हुई थी, सोलन में किया था मैंने, प्रिजाइडिंग ऑफिसर थी।
हम्म।
तो मैट्रिमोनियल केस में देखिए ऐसा है कि दोनों पार्टीज़ को बजाय इसके कि वो पिछले गड़े जो मुर्दे होते हैं उनको उखाड़ते हैं वो लोग, आगे बढ़ने की कोशिश करें।
जी। जी।
अगर आपस में आप लोगों का तालमेल नहीं बैठता है, कंपेटिबिलिटी नहीं बैठती है, तो एमिकेबली शांतिपूर्वक ढंग से दोनों को जीने का अधिकार है, तो उनको म्यूचुअल डिवोर्स कर लेना चाहिए।
जी।
जितना ये नहीं कि मैं तो उसको भी मज़ा चखाऊंगा, मैं उसको मज़ा चखाऊंगी, वो भी तकलीफ़ में रहे, मैं चाहे तकलीफ़ में रहूँ, ये इस चीज़ से बाहर निकलना पड़ेगा।
जी।
और, और मैं पेनफुल बात बताती हूँ कि जो थोड़े कम पढ़े लिखे लोग हैं, सिंपल लोग हैं, वो मान भी जाते हैं मीडिएशन में, लेकिन जो बहुत इंटेलेक्चुअल सो कॉल्ड हैं वो ईगो में ही पड़े रह जाते हैं और उनका जो है बच्चे भी सफ़र करते हैं।
हम्म। जी।
एक केस में मैंने देखा था यहाँ हाई कोर्ट में, उनके बच्चे माइनर थे और मेजर हो गए वो, और दोनों पति पत्नी जो है कोर्ट में चक्कर काटते रहे। वो देख के बड़ा दुख होता था मुझे कि ये क्यों नहीं फैसला कर रहे हैं आपस में।
जी।
तो ये चीज़ें हैं, हमें ही समझना पड़ेगा।
पर पर ऐसे मामलों में मैम आपको लगता नहीं कि जहाँ पे आपको लग रहा है कि दोनों पार्टीज़ में ईगो है और ईगो की वजह से वो केस को ड्रैग करना चाहते हैं, तो वहाँ कोर्ट्स को स्टेप इन करना चाहिए और शॉर्ट डेट्स दे के जितना हो सके उसे डिस्पोज ऑफ किया जाए?
बिल्कुल बिल्कुल, कोर्ट करती है। अब तो कोर्ट पहले, पहले कोर्ट टाइम देती थी कि आप दो साल देख लो, फिर एक साल हो गया, तो अब एक साल नहीं, अब तो कुछ ऐसा मैंने केस देखा था कि ग्यारह या पंद्रह दिन हुए थे उनकी शादी को, तो वो कहते हैं हमने इकट्ठे नहीं रहना है, तो कोर्ट ने कहा ठीक है नहीं रहना तो अपने रास्ते जाओ। उससे क्या हुआ, मान लीजिए उनकी शादी को महीना हुआ था, अब महीने के अंदर वो अलग हो गए, तो अब वो अपनी अपनी लाइफ जिए।
बिल्कुल।
आपकी एक ही लाइफ मिली है आपको, ज़िंदगी एक मिली है, उसको अच्छे से बिताना है तो आप एमिकेबली अलग हो जाइए और उसके बाद अपनी अपनी लाइफ लीड करिए।
जी। जी। मैम कई जी।
और अगर कोर्ट मीडिएशन में भी नहीं मानते हैं तो फैमिली कोर्ट को फैसला कर देना चाहिए कि डिवोर्स करिए और अपने रास्ते जाइए फिर।
जी। मैम कई बार हम ये भी देखते हैं कि जो ऑर्डर्स होते हैं वो रिज़र्व हो जाते हैं, आर्ग्यूमेंट्स कंप्लीट हो जाती हैं, उसके बाद ऑर्डर आने में ही इतना टाइम लग जाता है। और हमारी सुप्रीम कोर्ट्स भी ये कहती हैं कि जितना जल्दी आर्ग्यूमेंट्स के बाद आप ऑर्डर दे देंगे उतना बेटर रहता है कि एक जो फेथ होता है पार्टीज़ का वो इंस्टीट्यूशन पे बना रहता है। तो आपको क्या लगता है अगर ऑर्डर्स आर्ग्यूमेंट्स कंप्लीट होने के बाद अगर ऑर्डर्स में डिले हो तो इंसान को क्या करना चाहिए?
हाँ, उसके लिए मैंने वैसे अभी बताया आपको कि मान लीजिए जजमेंट रिजर्व हुई हैं तो उसमें जो है पढ़ना तो सब पड़ेगा। तो जो सबसे पुराना केस है उसको पहले लिखवा देते हैं। मैं अपने एक्सपीरियंस से सब चीज़ें बता रही हूँ, कुछ गलत भी कहा होगा तो माफ़ी चाहूँगी।
जी।
तो उसमें क्या है कि पुराने केस को पहले ले लीजिए, उसको पहले लिखवा दीजिए और उसके बाद जैसे कोविड में ऐसे हुआ था कि टाइम ज़्यादा लग गया, जैसे मान लीजिए तीन चार महीने केस पड़ा रहा।
हम्म हम्म।
मैंने ऑनलाइन काफ़ी काम किया है दो साल में और वीडियो कॉन्फ्रेंस से भी केसेस सुने हैं, उनके सब डिटेल लिख लिए, फिर फाइलें जब मेरे पास आई हैं फिर मैंने जजमेंट लिखवाई है, तो उसमें थोड़ा टाइम लगा। उसमें फिर जो है जो पुराना केस सबसे पहले मैंने रिज़र्व किया था उसको मैंने पहले लिखवाया और उस स्टेनोज़ की भी मैं कह रही हूँ कमी होती है, कई बार हाथ से भी जजमेंट्स लिखी हैं मैंने ताकि उनको दे के दूसरा स्टेनो है उसको मैं डिक्टेशन दे दूँ। तो ये सब चीज़ें तो अपने उस पर डिपेंड करती हैं कि आपने कैसे करना है।
जी।
तो टाइम तो थोड़ा लगता है, देखिए इसमें आपके इतने केसेस होते हैं तो उसमें थोड़ा सा समय तो लगता है, उसके लिए तो पेशेंस रखनी पड़ती है थोड़ी सी।
जी, पर एक एक अटेम्प्ट हर इंसान को जी, पेशेंस के साथ साथ हर इंसान को एक इंस्टीट्यूशन को भी एक अटेम्प्ट करना चाहिए कि जब हम जस्टिस डिलीवर करने की बात करते हैं, जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड है, पर जस्टिस आपको डिलीवर भी करना पड़ेगा जब एक केस ख़त्म हो जाता है। और अगर जितना आप timely deliver deliverance of judgement करते हैं उतना ही, जैसा आपने कहा कि ईगो ड्रिवन केसेस होते हैं, एक मेंटल एगनी एक इंसान की उतनी जल्दी ही कम हो सकती है। मैं ये जानना चाहूँगा आपसे कि कई बार हम ये देखते हैं कि लोग कोर्ट्स में इसलिए उनका केसेस ड्रैग हो जाते हैं कि उनके पास एक वकील नहीं होता, तो क्या फ्री लीगल एड एक ऑप्शन हो सकता है? मैं संक्षेप में आपसे जानना चाहूँगा बस।
हाँ बिल्कुल, फ्री लीगल एड का तो लीगल सर्विस अथॉरिटीज़ हैं वो जो हैं इसके फ्री लीगल एड देती हैं और बाकी जो है उनको लॉयर को अपॉइंट करती हैं, उनको फीस देते हैं, तो वो बहुत अच्छा एक सिस्टम है।
जी।
फ्री लीगल एड तो सबके लिए है, जिनको भी डिज़र्विंग है वो सब चेक करते हैं, उनकी इनकम देखते हैं और उनको मिलती है, वो तो उनको कांटेक्ट कर सकते हैं।
बिल्कुल।
हर स्टेट में बनी है फ्री लीगल सर्विस अथॉरिटीज़।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। रिटायर्ड जज श्यामा डोगरा जी, आप हमारे कार्यक्रम कानूनी सलाह में आए और आपने बताया कि जो विलंब होता है उसका क्या कारण है और कैसे हम विलंब को ख़त्म करके अपने केसेस को स्पीडली डिसाइड करा सकते हैं। उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
थैंक यू, बहुत बहुत आपने मुझे बुलाया और मैंने अपने विचार प्रकट किए।
तो दर्शकों, आज के कानूनी सलाह कार्यक्रम में बस इतना ही। अब मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।